हेलो बच्चा party, how are you? I hope you are always fine. Today we will discuss about very interesting and amazing session and that is CBSE board exam. क्या इस बार पेपर टफ रहेगा? तो भाई इस बार आपका पेपर टफ रहेगा या इजी रहेगा, इसका सेशन आज मैं लेकर आया हूं आप लोगों के बीच में। लेकिन उससे पहले मैं बता देता हूं, नाइन्थ पास आउट बच्चे जो आप टेंथ में आ चुके हैं, तो देखो भैया cbse ने गाइडलाइन लगभग लगभग अपनी दे ही दी है और आप लोगों को भी पता है कि एग्जाम आप लोगों का किस तरह रहने वाला है, क्या क्या सिलेबस में आने वाला है, किस तरह से आपको प्रिपरेशन करनी है, ये सारी चीज़ें आपको पता है। नहीं पता है तो वो भी मैं आपको आगे बता दूंगा। Then यहाँ पर हम पेपर के लेवल के बारे में डिस्कशन करेंगे कि पेपर का लेवल आपका जो है वो किस टाइप का रहने वाला है, ईजी रहने वाला है, मॉडरेट रहने वाला है, तो सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं, है ना। घबराना मत। आप सोचोगे कि सर इस बार तो अभी पेपर आने के तो अभी कोई चांसेस ही नहीं है, अभी तो सेशन स्टार्ट हुआ है, then आप तो ये बताने लगे कि क्या पेपर इस बार Tough होगा। तो भाई देखो ऐसा कोई टॉपिक हम लेकर आए आप लोगों के लिए जो बच्चे को सबसे ज़्यादा माइंड में आता है, बच्चे जिसके लिए सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि Board Exam आते ही बच्चों के माइंड में सिर्फ एक ही चीज़ आती है, पेपर पेपर पेपर, कैसे प्रिपरेशन करें, क्या होगा हमारा। अरे भैया कुछ नहीं होगा, घबराना नहीं है, सिर्फ अपने आप को जो है हमेशा ध्यान रखना, कूल रखा करो, यहाँ से और यहाँ से, ऐसा नहीं कि अलग अलग सोच रहे हो, ठीक है। हमेशा दिमाग से सोचा करो कि मुझे आगे की प्लानिंग क्या करनी है, क्योंकि ये तो अक्सर फेल होते हुए देखा है आपने भी और मैंने भी, है ना। तो चलो भाई सबसे पहले देखो हमारे माइंड में ये आता है बच्चों के कि क्या पेपर सर इजी रहेगा, टफ रहेगा। तो भाई देखो मैं बता देता हूँ, पिछले बार के अगर कंपेयर करते हैं तो पिछली बार आपके टू टर्म्स में एग्जाम हुए, term one and term two, half syllabus term one में दे दिया, हाफ टर्म टू में दे दिया, और उस हाफ में से भी क्या किया, कुछ पार्ट जो है रिमूव कर दिया और आपको कह दिया कि लो भैया एग्जाम दीजिए अब आप लोग। और काफ़ी बच्चे खुश भी हुए क्योंकि मज़ा आ गया सर, कम कम पार्ट हमें पढ़ना पड़ा। तो बिल्कुल वो सही भी था और मैं उस एक तरह से मानता हूँ कि यार वो नेगेटिव भी था, ठीक है। इस बार का अगर हम देखते हैं एग्जाम, तो बेटा देखो इस बार सबसे पहले आपका एग्जाम एक तो पूरा ईयरली एग्जाम होने वाला है, जो हर बार के टाइप होता था, लास्ट ईयर के टाइप को छोड़कर बाकी प्रीवियस ईयर्स के जब भी हम देखते थे तो वो पूरा एक पेपर होता था, वैसे ही रहने वाला है, ठीक है। इस बार कोई टर्म के कोई चांसेस नहीं है। तो देखो अगर आपका पेपर पूरा होता है तो इसमें मैं आपको बता देता हूँ फोर्टी परसेंट तो आपके जो है केस स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चन आने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है। और बाकी आपके ट्वेंटी परसेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आएंगे, तो then बाकी जो है आपका एनसीईआरटी से रहेगा। और जो आपका केस स्टडी वाले क्वेश्चंस होते हैं वो तो आपको पता है, या तो किसी रेफरेंस बुक से आते हैं, ठीक है, या फिर कहीं जो अदर सोर्सेज होते हैं वहां से ले लिए जाते हैं। एनसीईआरटी से तो सीधे सीधे केस स्टडी उठाया जाता नहीं है। और आप लोगों को ये भी पता है कि केस स्टडी वाले क्वेश्चंस किस किस टॉपिक से आते हैं, तो इसमें भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो पिछले ईयर के अगर मैं कंपेयर करता हूँ इस ईयर के पेपर से, तो भाई देखो सबसे पहले मैं बता देता हूँ टर्म के फेज पर अगर मैं देखता हूँ तो कहीं ना कहीं बच्चों को प्रॉब्लम ज़्यादा हुई है, क्योंकि काफ़ी बच्चों को इजी लगा है तो काफ़ी को टफ भी लगा था। लेकिन अगर मैं ईयरली की बात करता हूँ तो पेपर इस बार आप लोगों का ईजी आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि उसमें आपका फर्स्ट चैप्टर से लास्ट चैप्टर, मतलब कि आप यहाँ से रियल नंबर से स्टार्ट होकर आप प्रोबेबिलिटी तक जा रहे हो, तो मतलब कि पूरा ईजी पार्ट आपका कवर होगा एक साथ। अब आपको यहाँ से सीधा सीधा फोकस करने को मिल जाएगा कि हमें किस टॉपिक पर सबसे ज़्यादा मेहनत करनी है। कंस्ट्रक्शन से जिससे आप डरते थे वो तो गायब, ठीक है, उसका तो अब अता ना पता कुछ। तो अब बचे चैप्टर कितने, गिनती के आपके चैप्टर्स हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, उन चैप्टर्स को बस ध्यान से पढ़ना है और बिल्कुल मस्त तरीके से अपनी प्रिपरेशन करनी है। हमेशा माइंड में यही सोच कर जाओ एग्जाम देने कि मुझे सब कुछ आता है। पेपर लेवल डिसाइड करने वाले कोई नहीं होते भाई। पेपर तो हम कहते हैं कि ईजी है, हम कहते हैं कि टफ है, अरे भैया हमको सब आता है तो हमारे लिए ईजी होता है, हमें कुछ नहीं आता है तो हमारे लिए टफ होता है। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, अपनी प्रिपरेशन में कमी नहीं रखनी है। अभी सेशन आपका स्टार्ट हुआ है तो अभी से आप प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। सबसे पहले रियल नंबर है तो रियल नंबर को पूरा छान मारिए, फिर पॉलिनोमियल पर आइए, देन फिर पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस, ठीक है। इस तरह से आप लोग जो है कंटिन्यू आगे चलते रहिए। अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि और आपको क्या क्या करना चाहिए। तो देखो भैया, आपको ये तो जो जनरल सी बात हुई है, ये जनरल सी बात किससे रिलेटेड है, ये जनरल सी बात रिलेटेड है आपकी कि क्या इस बार आपका CBSE Board Exam Tough होगा या इजी होगा। तो भैया पूरा पूरा चांसेस है इजी रहने का, ठीक है, क्योंकि इस बार अभी तक तो कोविड की कोई हम कंडीशंस देख नहीं रहे हैं और आने वाली जो टाइम है उसमें भी मुश्किल है। तो भैया पूरा यही मानकर चलना कि आपका जो एग्जाम है वो एक ही बार में हो रहा है तो वो ईजी ही होगा, ठीक है ना। ईयरली बिहाफ पर जो भी पेपर्स होते हैं वो ईजी ज़्यादा रहते हैं, मैं ये मानता हूँ। क्लियर, ये चीज़ तो बेटा आपको समझ में आ गई। इसके आगे देखते हैं अभी हम, और आपको मैं कुछ यहाँ से बताने वाला हूँ कि पेपर आपका लेवल जो है वो किस तरह का रहने वाला है। तो देखो cbse के प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स की अगर हम बात करते हैं तो ज़्यादातर पेपर्स जो है आपके वो किस फॉर्म में आते हैं, मॉडरेट फॉर्म में आते हैं। तो इसीलिए आपको बोला गया है कि क्या सच में एग्जाम टफ रहेगा? नहीं भाई, नहीं रहेगा। आपकी अगर प्रिपरेशन अच्छी है, आपकी प्रिपरेशन में अगर कोई कमी नहीं है, तो ये मत सोचो कि भैया एग्जाम टफ है या एग्जाम इजी है। सिर्फ हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है हमारे माइंड में कि पेपर कैसा भी आए, मुझे मेरी प्रिपरेशन पर पूरा विश्वास है, मैं मेरे पेपर को पूरा फोड़ने वाला हूँ, बस इसके अलावा कुछ नहीं। अगर आप ये सोचकर अपने एग्जाम में हॉल, एग्जामिनेशन हॉल में जाते हो तो यकीन मानिए आप पेपर को बिल्कुल धमाकेदार तरीके से फोड़ोगे, कमी कहीं नहीं रहेगी, ठीक है। और अभी आप लोगों के पास पूरा वन ईयर है, ठीक है। वन ईयर में तो कहे जैसी प्रिपरेशन हो जाती है भैया, आप स्टार्टिंग से फर्स्ट चैप्टर से अगर आप पढ़ते हो और डेली ज़्यादा नहीं सिर्फ थ्री या फोर क्वेश्चंस मैथ के अगर रेगुलर करते हो, एक दिन के तीन चार क्वेश्चंस करना कोई बड़ी बात नहीं है भाई। तीन से चार क्वेश्चंस अगर आप लोग रेगुलर करते हो तो ये जो माइंड में आता है ना कि क्या पेपर टफ होगा क्या पेपर ईजी होगा, भैया कुछ नहीं आएगा ये माइंड में आपके, ये आपके कुछ नहीं आने वाला है। ओके, तो ये तो जनरल सी बात हुई आपके पेपर के लिए, मैंने आपको बता दिया। इसके अलावा एक चीज़ जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जरूरी होती, बच्चों के माइंड में ये आता है कि सर कहाँ कहाँ से हम पढ़ सकते हैं। तो भैया देखो, अगर प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को अगर आप लोग देखोगे तो सबसे पहले मैं यही कहूँगा कि आप लोग पहले एनसीईआरटी पर फोकस करो। अगर आपकी एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाती है then आप लोग वहाँ पर रेफरेंस बुक्स पर जाइए। आपको लगता है कि नहीं चैप्टर बाय चैप्टर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, ज़्यादा आप पर बर्डन नहीं है, तो आप चैप्टर जैसे ही कंप्लीट होता है then reference books उठाइए। अब आपकी इच्छा है जो भी रेफरेंस बुक्स उठाना चाहो आप वो ले सकते हो, चाहे आरडी ले लो चाहे आरएस ले लो, जो आपको लेना है वो ले सकते हो आप। इसके अलावा जो भी लेना चाहें, जित बहुत सारी पब्लिकेशन अब तो है ना, तो बच्चों के माइंड में ये आता है कि सर इतनी सारी बुकों में से कौन कौन सी बुक करें। तो भैया सबसे पहले तो मैं तुमसे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि पहले सिर्फ एनसीईआरटी पर फोकस करो, आपकी एनसीईआरटी कंप्लीट हो जाए, आपको ये करने का टाइम नहीं मिलना चाहिए बस। अगर आपकी एनसीईआरटी कंप्लीट है then आप अदर चीज़ पर फोकस करो, ठीक है। चलो भैया ये आगे बात समझ में। और हमेशा ध्यान रखना पहले क्वेश्चंस की लैंग्वेज को समझना है मैथ में। अगर आपको क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ में आ गई तो पेपर में जब हमारे पास क्वेश्चंस मिलता है तो हमें बिल्कुल डर नहीं लगता है। क्योंकि बहुत सी बार होता क्या है कि हम एग्जाम देने जाते हैं, हमारी प्रिपरेशन बिल्कुल कंप्लीट है, लेकिन वहाँ एग्जामिनर ने क्या किया, थोड़ा सा घुमाने के लिए क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया, और जैसे ही एग्जामिनर ने क्वेश्चन घुमाया हम पूरे घूम गए, ऐसे घूम गए, और यही हमें नहीं करना है, ठीक है। हर एक क्वेश्चन की हमें लैंग्वेज को अच्छे से समझना है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन के 3 से 4 क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। 3-4 कंडीशंस लगती है। जैसे आप एक ही एपी की बात करोगे तो भैया अब आपको एपी में पता है, या तो आपको एन टर्म फाइंड करने के लिए बोल दिया जाएगा, या ए फाइंड करने के लिए बोल देगा, या D difference common difference find करने के लिए बोल दिया जाएगा, या फिर sum of n terms find करने के लिए कहा जाएगा। तो भैया ये पूरा आपका कंप्लीट हो गया। तो क्वेश्चन की कंडीशंस कितनी बनी, 4 तो कंडीशंस बनी। अगर हमें उन 4 कंडीशंस के बारे में अच्छे से नॉलेज है तो हमें कोई प्रॉब्लम यहाँ पर होने वाली नहीं है। ओके, तो ये आपको सबसे पहले पूरा पूरा ध्यान रखना है कि भैया एग्जाम टाइम पर या पहले जब भी हम पढ़ाई कर रहे हैं अच्छे से, तो हर एक पार्ट को हमें ध्यान से देखना है, हर एक पार्ट को हमें ध्यान से पढ़ना है, और अपने आप को सेल्फ मोटिवेटेड हमेशा रखना बेटा। जिंदगी में चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया आपको लिए कुछ भी कहे, हमें किसी से कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि ना हमारे लिए कोई कुछ करने आ रहा है, ना हमें किसी के लिए कुछ करना है। हमें सबसे पहले हमारी फैमिली के लिए, अपने लिए करना है, then बाकी भैया हम बाद में देखते हैं। पहले अपना तो कंप्लीट करें, यहाँ तो अपना कंप्लीट नहीं है, उससे पहले तो हम दूसरों के जो है वो कहते हैं ना कि हाँ भैया पड़ोसी के घर में देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, भैया पहले अपने में देखो, अपने में कमी कहाँ पर है, पहले इस चीज़ को कंप्लीट कर लो, उन कमियों को रिमूव कर दो, then फिर आप आगे बढ़ो। तो हमेशा ये ध्यान रखना, अगर एक बार आपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है तो पीछे मुड़कर जिंदगी में कभी नहीं देखना है, ठीक है। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाए तब तक आपको मुड़कर नहीं देखना है। एक बार सोच लिया कि रेगुलर मुझे 3 क्वेश्चंस करने, तो रेगुलर करने हैं, चाहे संडे हो चाहे मंडे हो चाहे ट्यूसडे हो, क्योंकि जैसे जैसे आप लोग इस चीज़ को डिले करते जाओगे वैसे वैसे आप पर बर्डन बढ़ता जाएगा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा होते जाएंगे, फिर क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन होगा, परेशान होंगे, फिर लगेगा अरे यार अभी तो बहुत सारा टाइम बाकी था और अब तो मेरे पास कुछ टाइम बाकी नहीं रहा, कैसे मैं प्रिपरेशन करूं। इसीलिए कह रहा हूं टाइम की हमेशा जो है, कहते हैं ना कि भैया
टाइम एक बार निकल गया तो वापस नहीं आने वाले। वही चीज़ है, तीन क्वेश्चन करना कोई बड़ी बात नहीं है, तो इस पर आपको फोकस करना है, सेल्फ मोटिवेटेड हमेशा रहना है, ठीक है। चाहे कुछ भी हो जाए, कैसे भी कंडीशन आ जाए, नहीं समझ में आए तो टीचर से पूछो, कोचिंग टीचर से पूछो, Doubtnut टीचर से पूछो, जिससे पूछना है हमेशा, ठीक है। देखो
एक कंप्लीट आप प्लानिंग के साथ यहाँ पर चलोगे। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, एक तो सबसे पहले आप अपनी प्लानिंग के साथ चलोगे, आपका गोल क्या है, आपका आइडिया क्या है, स्ट्रेटेजी क्या है, इमेजिनेशन क्या है, ये सारी चीज़ें आपको पता पता होनी चाहिए, ठीक है। विजन्स क्या है आपके। अगर आपको ये पूरा पार्ट कंप्लीट है तो आप एक अच्छी तैयारी कर सकते हो। और फिर कहते हैं ना कि भैया पेपर का लेवल, फिर पेपर का लेवल कुछ नहीं, हलवा लगेगा हलवा, जिसको कुछ ना मुंह में रखा पता भी ना चला अंदर चला गया। सेम चीज़ है प्रैक्टिस, मैथ में जितनी प्रैक्टिस होगी उतने ज़्यादा आपके अच्छे मार्क्स आएंगे और कोई नहीं रोक सकता। और सब कहते हैं कि पेपर टफ था, पेपर इजी था, नहीं भाई नहीं, पेपर 19-20 जो 19-20 का रेशियो हम कहते हैं ना, बस वैसा आता है पेपर। कभी थोड़ा सा ईजी आ जाता है तो कभी थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन ऐसे दे देते हैं जिसमें हमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है या हम उलझ जाते हैं, तो उससे बच्चे कहने लगते हैं कि अरे यार पेपर बहुत टफ था। नहीं भाई, पेपर टफ नहीं था, हमारी प्रिपरेशन कम, में कमी थी, है ना। और CBSE पेपर हमेशा गजब के बनाता है। CBSE को पता है कि भैया बच्चे किस लेवल के हैं, बच्चे हर टाइप के मिलते हैं, लो लेवल भी मिलते हैं, मीडियम मतलब कि एवरेज भी मिलते हैं और टॉप क्लास बच्चे भी मिलते हैं। तो हर एक टाइप के बच्चों के अकॉर्डिंग पेपर्स जो है पूरा बनाया जाता है। जैसे सबसे पहले ईजी क्वेश्चन दिए जाएंगे, फिर कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे जो एवरेज बच्चे भी कर पाए और जो लो बच्चे हैं वो भी कर पाए, जो मतलब कि थोड़े कमजोर, लो से ये नहीं कह रहा हूँ कि भैया बहुत ज़्यादा लो, थोड़े कमज़ोर बच्चे हैं वो भी कर पाए। और कुछ टॉप क्वेश्चंस ऐसे सेलेक्ट किए जाते हैं जिनको टॉपर्स कर पाएँ। एवरेज वाले भी उसमें कंडीशंस जो है वो अप्लाई करेंगे, हाँ भाई कुछ नहीं तो थोड़ा बहुत तो करूं, तो उसी टाइप्स के जो है आपके पेपर्स रहते हैं। तो कभी ये चैलेंज नहीं करना है किसी के लिए कि भैया पेपर टफ होगा, ईजी होगा, नहीं भाई नहीं, हमारी प्रिपरेशन कैसी होगी सब कुछ इस पर डिपेंड करेगा। तो ध्यान रखना, अपने आप को हमेशा मोटिवेट रखना, अपने आप को कभी भी हार मत मानने देना, क्योंकि इंसान सिर्फ और सिर्फ खुद से हारता है और किसी से नहीं हारता। अपने आप से जीत गए तो समझ लेना भैया तुम सभी से जीत गए। ओके बेटा, तो ये आज एक छोटू सा सेशन लेकर आया था मैं कि क्या इस बार का पेपर आपका टफ रहेगा, नहीं रहेगा, बिल्कुल नहीं रहेगा। अगर आपकी तैयारी ज़बरदस्त है, आपकी प्रिपरेशन में कोई कमी नहीं है, आपने जी जान से मेहनत की है, तो गारंटी है आप पेपर को जो है फोड़ने वाले हो। और मैं तो ये मानता हूँ कि जो ईयरली एग्जाम होता है उसमें ज़्यादा मार्क्स आने के अच्छे चांसेस रहते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें सिक्स सिक्स मंथ्स का कोई बर्डन नहीं रहता कि भैया थ्री मंथ्स बाद या फोर मंथ्स बाद फिर एग्जाम आ जाएंगे, फिर इधर ये दिया और दूसरा एग्जाम आ जाएगा, सिलेबस भी कंप्लीट नहीं हुआ। नहीं भाई, अब तो सीधा एक ही गोल है, ईयर में एक बार एग्जाम होगा, पेपर को फोड़ेंगे, मस्त मार्क्स लेकर आएंगे। और ध्यान रख लेना, रेफरेंस बुक्स तभी उठाना जब पहले एनसीईआरटी कर लो। और अगर आप लगता है कि नहीं पेपर चैप्टर खत्म होने के बाद सर मुझे अच्छे से पता है कि मेरा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, कोई मुझे प्रॉब्लम नहीं है, तो आप उस बिहाफ पर फटाक से आपकी जो भी रेफरेंस बुक्स हैं जो आपको उठाना है वो उठाइए। Then साथ में अगर पॉसिबल हो तो पीवाईक्यूज जो होते हैं आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उन्हें भी ले लीजिए। काफ़ी सारे जो हैं आपके पास इसके ऑप्शन है, एडुकार्ट के उठा लीजिए, क्योंकि इस बार तो एडुकार्ट में से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस आए हैं। ओसवाल के उठा सकते हो आप, CBSE के सैंपल पेपर्स उठा सकते हो आप, तो बहुत कुछ ऑप्शंस मिलते हैं अब आप लोगों को। तो इस तरह से भी आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। और अगर आपकी प्रिपरेशन दमदार है तो कोई टेंशन नहीं है भैया, फिर आप सिर्फ एक ही चीज़ ध्यान रखना, आपको पेपर फोड़ना है, पेपर कैसा भी आए हमारे लिए पेपर इजी रहेगा बस। ओके बेटा, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक सारे बच्चे स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें, शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद के साथ में। Bye bye.